नर्मदे हर। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सिंपल मार्ग के प्रश्नोत्तरी के एक और वीडियो में। जैसा कि मैं हर वीडियो में बताता हूँ कि मैं ये प्रश्नोत्तरी विडियो जो है वो महीने की 10, 20 और 30 तारीख को अपलोड करता हूँ, मगर कभी-कभी काम की व्यस्तता के कारण इन तारीखों में अपलोड नहीं कर पाता हूँ, तो नेक्स्ट डे को वीडियो ज़रूर अपलोड होता है। और इसी तरह पिछली 20 तारीख को मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाया, तो ये वीडियो आपको 30 तारीख को मिल रहा है। तो शुरू करते हैं आज के प्रश्नोत्तरी वीडियो को और लेते सबसे पहली कमेंट किसकी है। तो आज के प्रश्नोत्तरी वीडियो में सबसे पहली कमेंट है ये श्री सुरेंद्र प्रताप सिंह की है। और सुरेंद्र प्रताप सिंह जी कहते हैं कि नर्मदे हर, मोटी कढ़ाई, छोटी कढ़ाई, कड़ी पानी आदि किस स्थान से कम दूरी पर हापेश्वर कहाँ से कैसे पहुँचे। देखिए, मोटी कढ़ाई, छोटी कढ़ाई, कड़ी पानी आदि किस स्थान से, मतलब हापेश्वर की दूरी नज़दीक कौन पड़ता है, तो जाहिर है कड़ी पानी पड़ता है। और हापेश्वर अगर आपको जाना है तो वाहन के बारे में बता देता हूँ कि गुजरात का जो छोटा उदयपुर है या कवांट है, वहाँ से दिन में 4 से 5 वो जो सिटी बसें है वो चलती है। 2 बसें सुबह चलती है और 2 शाम को चलती है। अगर छोटा उदयपुर से आप जाते हैं तो वहाँ से भी सिटी बसें चलती है और कवांट से भी बसें आती है। इसके आगे की कमेंट है श्री सुशीला सोलंकी जी की। और सुशीला बहन कह रही है कि 6 मंथ में पूरी करनी हो तो रोज़ का कितना चलना पड़ेगा, मतलब परिक्रमा अगर 6 महीने में पूरी करनी हो तो कितना चलना पड़ेगा। देखिए, ये प्रश्न जो है इसके मैं कई बार जवाब दे चुका हूँ कि अप्रोक्स जो नर्मदा परिक्रमा है वो 3000 किलोमीटर के आसपास है। अब आप दिन में कितना चलते हैं इस हिसाब से आप अपने हिसाब से आ, उसका भागाकार कर लीजिए। और मेरे अंदाज से अगर 15-20 किलोमीटर चलते हैं तो आराम से 5 या 6 महीने में पूरी हो जाएंगी। आगे की कमेंट है श्री रवि भाई की। और रवि भाई कह रहे हैं नर्मदे हर, एक प्रश्न है, शूलपाणी की झाड़ी जंगल विस्तार की पगडंडी सिवाय अगर कोई और मार्ग हो तो बताइए। देखिए, शूलपाणी की झाड़ी में जो पगडंडी है उसके अलावा और मार्ग मुझे तो नहीं पता है। हाँ, अगर आप शूलपाणी झाड़ी में नहीं जाने चाहते तो बड़वानी से प्रकाशा होते हुए आप बावन गजा होते हुए उस मार्ग से परिक्रमा कर सकते हैं। इसके आगे की कमेंट है श्री देवीदास जी की। और देवीदास जी कह रहे हैं नर्मदे हर वीरेंद्र भाई, नर्मदे हर आपको देवीदास जी, आपको एक प्रश्न पूछना है।
कि पति पत्नी दोनों परिक्रमा निकले और ऐसे सुनसान रास्ते, जंगल, पहाड़, धूप, या ये वो सुरक्षित होगा? पति पत्नी को अकेले ही परिक्रमा को निकलना है। वैसे तो मैं देखता हूँ कुछ महिला भी अकेली निकलती है और टेंशन नर्मदा मैया पर छोड़कर, जी बिल्कुल नर्मदा मैया पर सारी जवाबदारी छोड़कर आप परिक्रमा कीजिए। और जो नर्मदा खंड है वो पूरी तरह से सुरक्षित है। अगर कुछ बातों को अपवाद माने तो अभी तक नहीं सुना है कि किसी के साथ कोई दुर्व्यवहार हुआ है। हाँ, कुछ एरिया हो सकते हैं जहाँ पे कुछ शराबी गांव हर गांव में होते मिल सकते जो परेशान कर सकते हैं, ऐसा कई कई पर सुना है कभी कभी। बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है और महिलाओं के लिए बिल्कुल दिक्कत नहीं है, आराम से आप परिक्रमा कर सकते हैं। आगे की कमेंट है श्री प्रभु जी की, और प्रभु जी की कमेंट है, नर्मदे हर भाई, एक सवाल मन में आया है कि इस वीडियो में उडवा गांव में एक ब्रिज आया और आपने कहा कि नर्मदा मैया का पानी उसमें बहता है, तो नर्मदा परिक्रमा में रिवर क्रॉस नहीं करना होता है, तो यहाँ से आपने नर्मदा का पानी को क्रॉस किया, सो ऐसे परिक्रमा गलत हो, गलत तो हुआ क्या? आपसे जवाब मिलने की आशा है। देखिए, ऐसा है प्रभु जी कि वर्तमान परिस्थिति के अनुसार नर्मदा मैया का जो जल है वो अनेक नहरों से होता हुआ बहता है और कई कई किलोमीटर तक जाता है। तो अगर आप उसे पार नहीं करते तो परिक्रमा होना संभव ही नहीं है। और हमें जो मैया का मुख्य पात्र है उसे पार नहीं करना, उसका उल्लंघन नहीं करना है। बाकी तो इस तरह से अगर आप मैया के जल को बचाना चाहते तो सब परिक्रमा संभव ही नहीं है। अगली कमेंट है श्री पवन कुमार जी की, और पवन कुमार जी की कमेंट है, राठौड़ साहब गणपत जी नर्मदे हर जीवन पर प्रश्न का उत्तर देने के लिए धन्यवाद। कृपया बताएं बाढ़ में ध्वस्त तीर्थों का जीर्णोद्धार हो रहा है क्या? आगे के लिए शुभकामनाएं। बहुत बहुत धन्यवाद पवन कुमार जी शुभकामनाओं के लिए। और आपकी कमेंट का जवाब यह है कि बहुत से तीर्थ जो मैया के किनारे पर है, पौराणिक है, प्राचीन है, वो ध्वस्त होते जा रहे हैं। तो किसी किसी तीर्थों के पुण्य जीर्णोद्धार या पुनरुद्धार का कार्य हो रहा है। बाकी ये कहना सही नहीं होगा कि हर तीर्थों का पुनरुद्धार हो रहा है। हाँ, भविष्य में अगर होता है तो पता नहीं, अब हमने जब तक की यात्रा की है वहाँ पर ऐसा नहीं देखा। कुछ तीर्थों के कुछ तीर्थ है जहाँ पर पुनरुद्धार या उन्हें बसाने का प्रयास हो रहा है। अगली कमेंट है श्री मान सिंह गोहिल जी की, और इनका कमेंट है, वीरेंद्र भाई आप सरोतर के राजपूत हैं, मतलब जो हमारा गुजरात का आनंद नडिया जिला है, आनंद खेड़ा जिला, उसे सरोतर बोलते हैं।
कि राजस्थान के राजपूत है। मैं आपका वीडियो हर रोज़ देखता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद। और आप मेरी मानसिक परिक्रमा हो रही है। देखिए, आप दोनों समझ सकते हैं। वैसे मैं राजस्थान से हूँ और आज से करीब 25-27 साल पहले गुजरात में आकर बसा था, आनंद ज़िले में, तो आप दोनों समझ सकते हैं। अगली कमेंट है श्री दिनेश कुमार जी की, और दिनेश कुमार जी का प्रश्न है, नर्मदे हर वीरेंद्र भाई, अमरावती महाराष्ट्र से हूँ, आपको कभी परिक्रमा करते समय रास्ते में कुछ ठगी लोग मिलते हैं क्या? तो देखिए, बहुत से ठगी लोग मिलते हैं और जिन्हें वीडियो में दिखाना संभव नहीं होता है, और इस प्रकार के वाक्य वाक्य होते रहते हैं। जब हम इस यात्रा में निकले थे प्रथम दिन ओमकारेश्वर से, तो ही हमारे जो मित्र थे और राहुल कुमार जी, उनको ठग लिया गया था और आगे भी मिलते रहते हैं, ठगने का प्रयास करते हैं। मगर अब हम यात्रा में बहुत परिपक्व हो गए, तो मैंने मेरे साथ कभी ठगी हुई ऐसा नहीं हुआ है। अगली कमेंट है श्री दिनेश कुमार शर्मा जी की, और ये कहते हैं, राठौर जी नर्मदे हर, मेरी अगर मेरी उम्र 66 है, मैंने बस से मैया की यात्रा पहले 9 फरवरी फिर 2 अप्रैल को, पर दोनों बार बस वाले ने कैंसिल कर दी। फिर मैंने टू व्हीलर से एक्टिवा से सोचा, पर एक तो ग्रामीण और ग्रामीण एरिया और रास्ते में पेट्रोल की उपलब्धता के बारे में जानकारी नहीं थी, तो रत्ना सागर में नाव की उपलब्ध की कमी थी या मैया ने बुलाया नहीं, ऐसा कुछ उनका दिक्कत होती है। इन्होंने परिक्रमा करने का सोचा, बस में सोचा, मगर बस में दो बार कैंसिल हुई और वाहन से इनको थोड़ी जानकारी नहीं थी, तो इन्हें बता देता हूँ, वाहन से बहुत से परिक्रमावासी परिक्रमा करते और पेट्रोल की कोई दिक्कत नहीं आती है। हाँ, मैया के किनारे पर जो गांव है, आदिवासी एरिया, वहाँ पर पेट्रोल पंप नहीं होते, मगर छोटी छोटी दुकानें होती है, जैसे मैं वीडियो में दिखाता रहता हूँ, और वहीं पे वो पेट्रोल बेचते हैं बोतल के हिसाब से। थोड़ा महंगा पड़ सकता है मगर पेट्रोल मिल जाता है। अगली कमेंट है श्री अल्केश सनपरा, ऐसा, ऐसा इनका नाम है और ये गुजरात में के है और गुजराती में प्रश्न पूछा इन्होंने, नर्मदा परिक्रमा ચાલુ હોય ત્યારે આપણે વધુમાં વધુ કેટલા દિવસનો આરંભ प्रारंभ ब्रेक ले શકીએ? अब देखिए, आप खंड परिक्रमा की शायद बात कर रहे हैं, तो कितना ब्रेक ले सकते, कितने दिन का ले सकते, वो अपने ऊपर है। हाँ, जित जैसी अनुकूलता हो उस हिसाब से आप अपनी यात्रा करिए। अगली कमेंट है श्री मणिलाल नाथ जी की, और मणिलाल जी कह रहे नर्मदे हर वीरेंद्र भाई, सुंदर वीडियो, बहुत बहुत धन्यवाद। मैंने सुना हम परिक्रमा उठाते हैं तो कोई शिव मंदिर पर जल नहीं चढ़ा सकते।
माँ ओमकारेश्वर पर चढ़ा सकते हैं, बात स, बात सच है क्या? मनीलाल जी देखिए, ये बात मैंने बहुत से लोगों के मुंह से सुनी है जिनको शंकाएं होती है कि हम परिक्रमा में शिवलिंग पर मैया के जल से अभिषेक नहीं कर सकते, मगर ये सब नियम बता है मेरे अनुमान से लोगों के द्वारा बनाए हुए हैं। मैया का जल हम शिवजी पर अभिषेक करते उससे अच्छा क्या हो सकता है। और हम तो करते और बहुत सारे पुराने जो परिक्रमावासी है वो भी करते हैं। पता नहीं ये बात किसके दिमाग में किसने घुसा दी और आगे बढ़ती रही। तो कुछ कुछ लोग ऐसा बोलते हैं, बाकी ऐसा कुछ है नहीं। और अपने भाव से यात्रा करिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आपको जैसा ठीक लगे वैसा करिए। अगली कमेंट है श्री संदीप जी की, और संदीप जी कह रहे हैं नर्मदे हर वीरेंद्र भाई, शूलपाणेश्वर के जंगल में अभी भी लूट होती है क्या? अश्वत्थामा के दर्शन होते हैं क्या? अब संदीप जी देखिए, लूटपाट तो अभी नहीं होती है, और अश्वत्थामा अश्वत्थामा को बहुत से लोग ऐसे इन नर्मदा परिक्रमा की कथाओं में जोड़ दिया गया कि हमें अश्वत्थामा के दर्शन हुए, उनके दर्शन हुए। और मेरा मानना ऐसा है कि अश्वत्थामा कोई पाँच हज़ार सालों से तपस्या करने वाला तपस्वी है, और इतने बड़े तपस्वियों के ऐसे ही दर्शन नहीं होते। जैसी हमारी पात्रता होती है, हम उन उस लायक होते हैं तो ऐसे ऋषि मुनियों के दर्शन हो जाते हैं। बाकी हर कोई हमारे जैसे अरे गहरे पर यात्रा कर झोला उठा कर निकल पड़े और ऐसा कहे कि अश्वत्थामा के दर्शन हो रहे तो वो बहुत ही गलत है, और हमें तो कम से कम नहीं हुए हैं। जिनको अश्वत्थामा के दर्शन हुए होंगे उनकी बात, वो उनका अपना अनुभव है। अगली कमेंट है जय माँ जय, ये इनकी आईडी का नाम है, और ये पूछ रहे हैं पंडित जी परिक्रमा में आप ओमकारेश्वर से माता जी का जल्दी कर चलते हैं, परिक्रमा पूर्ण होने पर ज, ये जल के बारे में बोलते हैं, विसर्जन करते हैं या घर ले जाते हैं। देखिए, जो यात्रा में जो परिक्रमा की शुरुआत में संकल्प लेते हैं और जल लेकर मैया का चल हम चलते हैं यात्रा में, उस जल को ओमकारेश्वर और ममलेश्वर में चढ़ा दिया जाता है और बाद में जो बचता है वो नर्मदा में मैया में विसर्जित किया जाता है और बाद में हम घर ले जाने के लिए वहाँ से शीशी भर सकते हैं। अगली कमेंट है श्री योगेश दुबे जी की, और योगेश जी की कमेंट है कि वीरेंद्र भाई नर्मदे हर, क्या खंड परिक्रमा प्रमाणिक है? देखिए, प्रमाणिक है या नहीं वो मैं नहीं बता सकता। इसकी जो शुरुआत है वो हमारे सर्वज्ञ अमृतलाल वेगड़ जी ने की थी और उसके बाद हमारे जैसे लोग करते रहते अपनी अनुकूलता के हिसाब से या अपने समय की अनुकूलता के हिसाब से।
और मैं नहीं कहूँगा कि प्रमाणिक है या नहीं, इस बारे में तो क्या बोल सकते हैं, मगर अमृतलाल वेगड़ जी ने एक साध्वी मैया से पूछ बातचीत चर्चा सत्संग कर रहे थे, तो उन्होंने पूछा था कि इस तरह से मैं यात्रा कर रहा हूँ। तो उन साध्वी मैया ने कहा था कि मोतीसर का लड्डू अगर टुकड़ों में खाए, थोड़ा थोड़ा खाओ या पूरा खाओ, उसका स्वाद एक जैसा ही आता है। तो मैया के किनारे अगर हम चल रहे, थोड़ा भी समय दे रहे, तो वो व्यर्थ नहीं जाता है। अगली कमेंट है श्री पुष्पा सती जी की, और वो पूछ रहे जो भी शिवलिंग भेजेंगे उसको नर्मदा माई में अच्छे से स्नान करा देना, जो आपको बहुत सुंदर लगे, हमें छोटा सा चाहिए। देखिए पुष्पा बहन जी, आपको शिवलिंग चाहिए, आप व्हाट्सएप पर अपना एड्रेस और हमें भेजिए और अन्य समय की अनुकूलता के हिसाब से आपको शिवलिंग में भेजने का प्रयास करूँगा। और दूसरी इनकी कमेंट है कि आप प्लीज़ हमें भेज दीजिएगा, आपका हम आभार रहेंगे, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप भेजेंगे तो प्लीज़ बता दीजिएगा। नर्मदे हर। अगली कमेंट है श्री कोमल सोनी जी की, कमल सोनी जी की, और कमल सोनी जी कह रहे हैं कि वीरेंद्र जी नर्मदे हर, मैं आपकी परिक्रमा 2023 से 24 की एक से प्रत्येक वीडियो देखने का प्रयास कर रहा हूँ, अभी तक बावन तक देखा है, कृपया तिरपन भाग एक सुरा सामल से सिनोर का वीडियो उपलब्ध कराने की कृपा करें। देखिए प्ले लिस्ट में भी नहीं है इनका कहना है, तो मैं बता चुका हूँ और पोस्ट भी करता हूँ इस प्रकार से कि ये वीडियो डिलीट हो गया था गलतीवश, तो वो अब दिखा पाना संभव नहीं है। अगली कमेंट है श्री दिलीप जी की, और ये बोले सर मैं माँ नर्मदा की परिक्रमा करना चाहता हूँ, पहली बार जा रहा हूँ, सात चा सात अप्रैल 2024 को मेरा मार्गदर्शन कीजिए। देखिए बहुत लेट हो गया है और मैं भी आपका ये इस प्रश्न का जवाब देने में बहुत लेट हो गया हूँ, तो अगर आप निकल गए तो आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, अभिनंदन, और नहीं निकले तो मैं बता दूं कि अभी ना करें तो ठीक है, आप नवंबर या दिसंबर से परिक्रमा की शुरुआत कीजिए। अगली कमेंट है श्री लाइफ मोटिवेशन, इनकी आईडी का नाम है, और ये कह रहे हैं कुबेर भंडारी के आसपास परिक्रमावासी के रुकने के लिए कोई और भी जगह है क्या? देखिए कुबेर भंडारी जी का जो मंदिर है वहाँ पर व्यवस्था है, और अगर आप जो शेड मैंने दिखाया वहाँ नहीं रुकना चाहते तो आप कमरा लेकर रुक सकते हैं। कमरे का किराया चार सौ से पाँच सौ या सात सौ इस हिसाब से है। आ, तो दूसरी जगह अभी एक आश्रम बन रहा है और वहाँ पर हो सकती है, मगर फ़िलहाल तो वर्तमान में नहीं है। अगली कमेंट है श्री प्रशांत जी की, और ये कह रहे हैं नर्मदे हर, और इन्होंने इंग्लिश में कोई प्रश्न पूछा है, इतनी इंग्लिश हमें आती नहीं है। Do you know some place ashram Alongside Narmada where apart from bhajan sadhana dhyan study of, ये जो पूछ रहे हैं इनका मैं शायद अर्थ अगर निकाल पा रहा हूँ तो ये कह रहे हैं कि नर्मदा मैया के किनारे कोई ऐसा आश्रम या है जहाँ पर हम भजन साधना कर सकते हैं। तो बहुत सारे आश्रम हैं और उसके लिए मैं नहीं बता सकता, आप अपने हिसाब से आपको ही ढूंढना पड़ेगा। अगली कमेंट है श्री मुकेश शर्मा जी की, और मुकेश शर्मा जी कह रहे हैं नर्मदे हर भाई, सर्वप्रथम आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जिस ऋषि संघर्ष और समर्पण के भाव से परिक्रमा कर रहे हैं वह अतुल्य है, बहुत बहुत धन्यवाद। मार्ग में आने वाले मंदिर और तीर्थों का आप जिस अपने मन से परिचय कराते हैं, मन को सूझ जाता है। आपके साथ ही गणपति जी का निश्चल स्वभाव भी बहुत प्रभावित करता है, मैं उनका भी अभिनंदन करता हूँ। अगर उचित समझे तो ये ज़रूर बताएं कि आप दोनों जीविकोपार्जन के लिए क्या करते हैं, मात्र एक जिज्ञासा है। अब मुकेश जी ऐसा है कि गणपति जी क्या काम करते मुझे नहीं पता है, क्योंकि मैं जो भी अपने साथ होते या मिलते हैं उनसे दो चीज़ नहीं पूछता हूँ। एक तो वो काम क्या करते और ये दूसरा उनकी जाति क्या है, तो नहीं पता, जो भी करते होगे अपने हिसाब से करते हो और वो सब जानने से मुझे कोई फ़ायदा नहीं है। तो ये थे कुछ कमेंट, और कुछ कमेंट अभी भी बाकी रह गए जिनको अगले वीडियो में लेंगे। और इसी के साथ आज के प्रश्नोत्तरी वीडियो को विराम देते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। नर्मदे।